मेर चुनाव 26 अप्रेल को आम आद्मी पार्टी सत्ता में काविश पूर्वे दिल्ली में बिजेपी नेताओं का कहना मेर होगा बिजेपी का आपका कहना होंगी अगली मेर श्यली उब्राए गीता कोलोनी में शम्शान घाट के सामने चल रही अवैद पार्किंग, MCD के इंस्पेक्टर ने पार्किंग को कराया खाली, अब अगला टेंडर आने तक पार्किंग रहेगी फ्री गोगलपूरी में दोहरे हत्या का अंड में शौमेल हत्या का आरोपी गिरफतार घर में हुई थी, बुज़र्ग धंपत्ती की हत्या, बहू और उसके प्रेमी ने दोस्त की मदद से वारदात को दिया था अन्जा पूर्विदिले के कई लाकों में कुत्तों का आतंग घर से बहार निकलने से डरते हैं बच्चे, लोगों ने लगाया MCD पर आरोप का हाला परवाही की वज़े से हो रहयाद से पांडम नगर में प्रॉपर्टी बेहन के नाम कराने के लिए साले ने जीजा की की पिटाई, पत्नी और ससुराल वालों के खिलाप मारपीट का केस दर्श शुकायत के बाद भी पुलिस नहीं कर रही कोई कारवाही नमस्कार में आपके साथ अंकिता पाला आप सभी का पुलिव दिली खास में एक बार फिर से हिस्वागत है, रुक करते हैं खबरों के तरफ 26 अप्रेल को दिली मेयर का चुनाव होना है, अलाकि दिली की मेयर शेली ओबराए हैं और अपकी बार ने समय करण के साथ में मेयर का चुनाव होगा निगम में विपक्ष में बैठी, बिजेपी ने चुनाव से ठीक पहले, आम आदमी पार्टी की एक और पार्षद को अपने पक्ष में कर लिया है, वही कल होने वाले मेयर चुनाव पर हमने बिजेपी और आप पार्टी की नेताव से बात की आपको दादी कि आप नेता अतुल गुपता का कहना है कि दिली के मैयर शेली ओब्राय होंगी और वही मेयर बनेगी और साथी वही बज्येपी नेता मेहंद्रा हुजा का कहना है कि आपकी पार्षद खुद मेयर से नाराज है निगम में स्टेंडिंग कमिटी का चुनाव कि जो उनकी वर्तमान मेर केंडिडेट हैं उन्होंने पिछली बार मेर रहते हुए लोग तांतरिक मुल्यों का पालड नहीं किया स्टेंडिंग अमेटी के जब चुनाव हो रहा था तो उन्होंने जो चुनाव घोशित हो गया उसको घोशना करने के एन पहले रोक लिया और दुबारा चुनाव कराने की कोशिश की तक पस्षात मामला कोड में चला गया ऐसे विवादी व्यक्ति को सर्फ मती से मेर नहीं ब बनी थी लेकिन भारत्य जंता पार्टी के अप्रबंचों की वज़े से उनका जो समय था वो बहुत ही कम रहा उस समय के अंदर वोक्ति प्रतिवा को पूरी तरह से उसको कारे रूप में नहीं लेक्या पाई तो इसको देखते वे आमादी पार्टी ने डॉक्र शैली अव पार्किंग खाली कराती है जब तक अगला टेंडर नहीं आता तब तक ये पार्किंग फ्री रहेगी आपको बदादे कि इस तानिये पार्षद संदीब कपूर ने इस पार्किंग का ब्योरा निकाला तो ये बात सामने आए कि यहां पर पार्किंग कुछ महीने पहले ही कै है और पता लगा कि ये पार्किंग बहुत पहले से जो ठेकेदा था उसका कोंट्राइक कला तो खतम होने के बाद ये फ्री पार्किंग का अलडेटी लेटर इशिव था लेकिन यहां जो अवेत पार्किंग वसूली जा रही थी तो आज ही मेरे साथ इंस्पेक्टर ने आक जिस दिन लेटर उसे आएगा, जिस दिन सरकारी जो है, पैसा चालू होगा, उस दिन जो है, वो करेगा, लेकिन तब तक ये फ्री है, देखें, ये तो एक बहुत बड़ा माफिया पार्किंग में काम करता है, और दीरे दीरे उसे भी खतम करेंगे, पहले भी हमने किया था, और लेकिन ये हैं कि इस में तो नर्मल प्सेंजर गाडियां, और गाडी तो बसे कोई भी आ सकती है, लेकिन नर्मल प्सेंजर रिक्षा विक्षा जो सड़ко बे कड़ी हैं, सड़को बे बहुत भीडर hemmet, ऑर यह बहुत भी बीड़ आएग, बहुत भी है, यहां लड़ क जो फ्री पार्किंग उनकी एक लिस्ट पबलिश की जाए और जो प्रतिनितिया और थाने के अंदर सारी लिस्टें दी जाए है दिल्ले पुलिस की क्राइम ब्रांच टीम ने गोकलपूरी थाना इलाके में हुई संसनी खेज दोहरे हत्याकान में शामिल 29 साल के विकास उर्फ विराज को गिरपतार किया पुलिस को सूचना में थे जिसके बाद उसे गुरजर भवन गाउ कोटला मयूर विहार दिल्ली के पाद से गिरपतार किया गया आरोपी विकास सेक्टर 3 में चिरंजीव विहार और साथ थी गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का रहने वाला है मामला अभी हाल ही का है भागी रती विहार थाना गोकलपूरी लाके में 72 साल के रादेशयाम और 68 साल की वीड़ा नाम की बुज प्रेमी आशीश को पुलस ने पहले ही गिरपतार कर लिया है जबकि तीसरा आरोपी विकास परार था आरोपी विकास दसवी पास है और पहले वे दूद की डेरी में काम करता था और अब वो टैक्सी चलाता है पैसो के लालच में आकर दोस्त आशीश के साथ में इस हत्या म शामिल हो गया ठाइभ पूर्विदिले में कुत्वो के आतंक से लोग बेहत परेशान हैं गलियों में घूमते अवारा कुत्ते आते जाते लोगों पर भॉकते हैं और अक्सर ने काड़ भी लेते हैं ऐसे में लोगों के मन में कुत्तों का डर भी बैठ गया है खास तोर प कुट्तो के हमले जहिलने पड़ते हैं। आ गे हैं कुक्तों को रास्ती हमें गल्यों में खाना खेलाते हैं यदि असीन थे का लगश्चिय से क्राइच भटते हैं यह बेये उसका के द्वारा चंप अलती हमारी चेटर में सकरपुर। करविंदर नाम की थे उस सप Edlia नहीं के में उनको कुक्त दरफास्त करना चाहती हो कि जो हमारे आसपास गलियों में अवारा कुटे घूंगते रहते हैं ति हमारे बच्चों को मुठसान पहुचाते हैं हाल ही में ती-चार बच्चों को कुटे के काटने की वज़े से बहुत जादा खत्रा पहुचा है रेगीज की बिमारी उनको हो और उनमें एक दहशत फैलिवे इसलिए विच्चे बहार निकलने से भी ड़ते हैं मैं कुटे कुटे को बहुत परिसान हूँ कि हम दुकान से जब घर आके हैं तो कुटे बहुतने लगते हैं कि वह पीछे पढ़ जाते हैं और बहुत लोग पशु प्रेमी होगे हैं जो कुटे कर दो के लगता हैं पूर्वदिली के पढ़म नगर थाना इलाके में कौटला गाउं में रहने वाले विने कुमार ने अपनी पतनी और ससुराल वालों पर मारपीट का आरोप लगाया विने कुमार का कहना है कि उनकी पतनी के नाम प्रौपटी कराने के लिए उनके साले ने विने के साथ में जमकर मारपीट की उनको बहुत जादा पीटा गया और उनके हाथ पैर भी तोड़ दिये गए विने का कहना है कि इस मामले में फरीदाबाद थाना पुलिस ने मुकदमा तो दर्श कर लिया लेकिन हारोपी पर कोई भी कारवाही नहीं हुई है मैं जाकर बेटे के बारे में पूशता हूँ यह अपना वही पूशते हैं कि प्रॉपर्टी के पेपर लाया किराया लाया और हमने पेपर तयार कर वाली है तो सब परीती के नाम कर दे मैं मना कर देता हूँ मैं कहता हूँ बेटे को दिखाओ यह कहते बेटा यहीं है लेकिन अब चलते हैं वहाँ 470 बटा 21 बी पे अमारा प्लॉट है, वहाँ चलते हैं, मेरे मना करने के बावजोर्दी वह दो बीर बोतल मंगवा देता है मेरे लिए, मैं पीता नहीं हूं, उसके बाद अब ही शेक चुपचाप उठके जाता है, पीछे से लोही की रोड लाता है, मैं कुर्षी पर बैटा हूँ होता है, मैं कुर्सी से घिराता है और पहले यवार में मेरी टांग तोड़ देता है, उसके बाद मुझ पर लगातार बार करता है, मेरे दोनों पैर मेरे दोनों तोड़ देता है, मेरी शादि को 11 साल होगए, 2012 में मेरी शादी हुई थी, लड़ाई का कारण अब फिलाल जो है, वो यह है कि यह सब चाहते हैं, मेरे पर जो भी थोड़ी बहुत संपत्ती है, वो मैं इनकी बेटी के नाम कर दूँ। जितने की प्रूस पर की जाती है, ताकि समाज भी दोनों को बराबर का दरजा मिले। कि दौरान एक स्कूटी पर सवार दो व्यक्ति जील की ओर जा रहे हैं, उनमें से एक ने रेट टीशिट पहन रखी है और शक होने पर स्कूटी को रोक लिया गया, पुस्ताज करने पर उन्होंने अपना जुर्म भी कबूल लिया है, जिसके बाद पुलिस ने एक स्कूट स्कूटी भी बरामत की है। इस पताल में लग जाएगी तो मरीजों को इलाज कराने में परेशानी नहीं होगी। पानी और एलेक्रिसिटी का कनेक्शन देंगे, वो अपनी मशीन लगाएंगे और मरीजों को डायलेसिस और सीटी स्केन की सुविधा उपलब्द कराएंगे। चार्जिस मार्केट रेट से देखा जाया तो उससे बहुत कम होगे। एक महीने में यह सुविधा शुरू हो जाएगी। तक किस जगह पर मैं में इंस्टाल की जाएगी। अभी एरिया लोकेशन डिसाइड हो गई है। सीटी स्केन तो जहां पहले होता था वहीं पर होगा। और डायलेसिस जो जहां पर अभी कोरोना का वैक्सिनेशन चल रहा था उस जगह पर होगा। स्पेशल स्टाफ पुलिस ने हत्या के प्रयास में वांचित एक घोशित अपराधी को गिरपतार किया। आरोपी 2014 के नेंदनगरी के जगहन या मामले में भी वांचित था। आपको जाते कि गिरपतारी से बचने के लिए वैयूपी में चिपा हुआ था। जगहन अपराध में घोशित अपराधी को पकड़ने के लिए स्पेशल स्टाफ की टीम को काम सौपा गया। पुलिसर सूशना के अधार पर नेंदनगरी थाना इलाके में रामनिला मैदान के पास नेंदनगरी में रोट की रेड लाइट पर जाल बिचाया और मुस्तकीम नाम के आरोपी को गिरपतार किया है। सिक्षा निर्देशाले ने ये सूशना जारी की है कि स्कूल फेल हुए बच्चों को दोबारा एडमिशन देने से मना नहीं कर सकता। सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में सेकेंडरी क्लास के बच्चों को फेल होने के बाद में दुबारा एड्मिशन देने में स्कूल आना कानी करते हैं उन्हें लगता है कि उनका स्कूल का रिकॉर्ड ऐसे बच्चों से खराब होगा इस बारे में सिक्षा छेत्र से जुड़े आर्सी जयन का कहना है कि बच्चों की स्कूल से निकाले जाने के बाद उनका भविश खराब होता है वे दरदर भठकते हैं और ऐसे में स्कूलों की जिम्मेदारी है कि वो उन बच्चों को स्कूल में अड्मिशन दे उसी स्कूल में फेल हुए हैं सिक्षा देशाले का ये भी कदम ऐसे बच्चों की बहत्री के लिए मददगार साबित होगा नवी कलास के बच्चे जो फेल हो गई या ग्यार्वी कलास में जो बच्चे फेल हुए हैं सरकारी स्कूलों में एक नया ट्रेंट चल रहा है कि ऐसे क्लासों में फेल होने वाले बच्चों को DLa terminal को SCOOL के Okay है पृन्हें स्टाफ की तरफ से ने इस्ताफ की तरफ से दबाव बनाया जाता कि वो बच्चे इनस्टोル से आपना सेटिव्यकेट कर Stewart ले कर Productju कि आपना दाखला पूर्वी दिल्य के सांसत गौतम गंभीर ने पूर्वी दिल्ली की जंता से सीधा समवाद करने के लिए गौतम कनेक्ट अभियान का शुबारम किया आपको उतादे की सांसत गौतम गंभीर ने गांधी नगर विधान सभानतगर ओल्ड सीलंपूर गाउं के राजेश पाइलेट चौपाल में कारिकरम कायोजन किया आपको उतादे की कारिकरम में बिजेपी श कल बोर्ड रेलवे सहित कई विभागों की टीम भी मौजूद रही मैं कई लोगों की समस्याओं का समाधन भी किया गया देखिए कारेकरम अभी शुरू नहीं किया पिछले कई समय से शुरू किया आठवे से जाद है हम कोशिश करें कि हर वाड में जाके लोगों की समस्या करें लेख और कोशिश करें कि वो समस्याओं दूर कर सकें जैसे मैंने बोला था कि सारी समस्याओं दूर नहीं हो सकती लेकिन अगर उसमें से 70% समस्याओं भी दूर हो जाएंगी और साथी में जो हमारे निगंए निगंपाशध है उनके साथ मिलके अगर हम इस वाड को ब बहतर बना पाएंगे या समस्य हैं दूर कर पाएंगे तो लोगों के लिए बहतर है क्योंकि लोगों के लिए तो हमाएं लोगों ने हमें चुन है तो अगर हम उनको कुछ वापस दे सके उनको वोट को बहतर बना सके उससे बहतर चीज़ क्या हो सकती है देखे आपके सामने ह जब अधिकारियों को यहां पर बुलाए तो किस तरीके जमने अधिकारियों को बोलाई कि इसका समाधान निकाले तो अधिकारियों का काम है कि उसका समाधान निकाले और उसको regular follow-up करेंगे के आपर कांसलर जो हैं यहां की नीलम जी तो मुझे विश्वास है कि आगे आने वाले समय में इसका जरूर कोई ना कोई समाधान निकले पोर्वी दिल्ली के एसाई हॉस्पिटल जिल्मिल में आज अमेटकर जयनती के अपसर पर कारक्रम कायवजन किया गया कारक्रम में दॉक्टर भीम राव अमबेटकर कोई एक व्यक्ति नहीं एक विचार है आप जितना पढ़े उतना कम है बाबा साहिब का जब जनम हुआ उस वक्त चुवा छूट जातपात चरम सीमा पर था उस वक्त में बाबा साहिब को सिक्षा ग्रहन करने के लिए क्लास में बैठने क अनुमति नहीं थी और पानी पीने का अधिकार भी नहीं था और यह सब किसी को मालूम भी नहीं था वह वेक्ति जो जिसको क्लास में बैठने का अधिकार नहीं है जिसको पानी पीने का अधिकार नहीं है वह भरत वर्ष के लिए एक भरत सभीधान कर निर्वाता होगा और इसलिए भारत के सभीधान के निर्माता करके वो एक सूरज की तरह पूरे विश्व में रोशनी दे रहे हैं और भारत का नाम रोशन कर रहे हैं इतना पड़ा लिखा होने के बावजूद जो इन्होंने समाज के लिए कार्या किया उसके मैं समझता हूँ कि सब को बहुत सराहना सब लोग करते भी हैं सब लोग इनकी पूजा करते हैं और ऐसा व्यक्तितव जो अपना छोड़ कर अपने पास सब कुछ होते हुए भी समाज के लिए कार्या करता है उसकी तो परशंसा जितनी की जाए वो भी कम है बावा साब भीम्राव अंबेडकर जी के जनम दिवस को आज हम जिल्मिल E.S.I. होस्पिटल में सभी करमचारी गण यहां पर मना रहे हैं सभी के सहयोग से महापुरुष को याद किया गया है और आज इसी उपलक्ष में हम सब यहां एकत्रित हुए ताकि उनके विचारों को हम एक दूसरे को बता सकें उनके विचारों पे चल सकें और जितने भी उनके विचार है शिक्षित रहो संगतित रहो ये शब देश को आगे ले जाने के लिए मुल मंत्र हैं तो महिलाओं के लिए बावा साहब ने बहुत काम किये हैं, यानि सभी के लिए काम किया है, भारत का सम्मिधान, निर्माता, पूरे विश्व के नेता उनको कहा जा सकता है फिलारे सुबुडिन में इतना ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं CCN Live